Hi guys, welcome to this video. मेरा नाम है मोनिका और आज का वीडियो हम स्टार्ट करेंगे Realme की तरफ से आ रही बहुत ही गर्मा-गर्म धमाकेदार न्यूज के साथ, और वो ये है कि Realme X फाइनली ऑफिशियल हो गया है फिफ्टींथ मई लॉन्च के लिए। जी हाँ, वैसे मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि फिफ्टींथ मई को Realme X और Realme X का यूथ एडिशन या फिर लाइट एडिशन दोनों लॉन्च होने वाले हैं चाइना में। और अब इस न्यूज पे लग गया है ऑफिशियल होने का ठप्पा, क्योंकि यहाँ पे इंटरनेट पे Realme का फर्स्ट लुक और बॉक्स दोनों ही लीक्स हो चुके हैं। यहाँ पे जब आप Realme X का बॉक्स देखेंगे तो बस X फैक्टर लिखा हुआ यहाँ पे दिख रहा है और इसका बॉक्स जो है वो Realme 3 Pro और U1 की तरह ही देखने को मिल रहा है। और बात है अगर फोन के लुक की तो वो तो सच में बहुत ही इंटरेस्टिंग है। फुल डिस्प्ले आपको देखने को मिल रहा है, बेजल्स इतने यहाँ पे कम है और यहाँ पे जब लॉन्च होने वाला है कुछ तीन चार पांच दिन यहाँ पे रह गए हैं तो स्पेसिफिकेशन कंफर्मेशन भी हो चुकी है। ऑलमोस्ट वही है जो ऑलरेडी मैं आपको बता चुकी हूँ। कुछ कुछ और अगर नई की बात करें तो 48 मेगापिक्सल का रियर कैमरा आपको देखने को मिलने वाला है डेफिनेटली सोनी के I M X five eight six sensor के साथ। नेक्स्ट न्यूज की तरफ चलें तो इसमें आपको AMOLED डिस्प्ले देखने को मिलेगा, इन डिस्प्ले fingerprint स्कैनर है ही, सेल्फी कैमरा आपको 16 मेगापिक्सल का देखने को मिल सकता है। और अब एक बात है कि Realme X में आपको हो सकता है माइक्रो एसडी कार्ड का स्लॉट देखने को ना मिले, यानी कि जो Realme अभी तक अपने फोन्स में डेडिकेटेड स्लॉट देता है उसी Realme के Realme X में आपको माइक्रो एसडी कार्ड स्लॉट देखने को नहीं मिल सकता है। क्या ख्याल है आपका इस बारे में, मेरे साथ जरूर से शेयर करें नीचे कमेंट्स बॉक्स में। और कुछ बात करें यहाँ पे तो फोन का स्क्रीन टू बॉडी रेशियो पता चला है जो कि होने वाला है 91.2%। एक मिड रेंज फोन के लिए 91% का स्क्रीन टू बॉडी रेशियो सच में कमाल की बात है। नेक्स्ट बात है फोन के पॉपअप कैमरा से रिलेटेड, कितना ड्यूरेबल है कितना नहीं है, कहीं खराब तो नहीं हो जाएगा, ये सारे क्वेश्चन जरूर आपके दिमाग में आ रहे होंगे। तो इसी से रिलेटेड एक यहाँ पे न्यूज सामने आई है कि उस पॉपअप कैमरा को आप 2 लाख बार से भी ज्यादा यूज कर सकते हैं, यानी कि कितनी भी बार आप ऊपर नीचे करिए फोन का जो पॉपअप कैमरा है खराब नहीं होगा, ड्यूरेबल है। वैसे 2 लाख बार सेल्फीज यहाँ पे क्लिक करना, सोचिए अगर आपके हाथ में ये फोन आ जाता है तो 2 लाख बार आप क्या-क्या फोटोज यहाँ पे क्लिक करना चाहेंगे। कुछ क्रिएटिव ओपिनियन शेयर करिए मेरे साथ जरूर से नीचे कमेंट्स बॉक्स में। और अगर आप पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज सबसे पहले नीचे दिख रहे लाल बटन पे क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए, जुड़ जाइए हमारे साथ। साथ ही में जो घंटे का आइकन है उसे दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। उसी के जस्ट पास में एक लाइक का बटन है तो प्लीज वीडियो को लाइक भी कर दीजिए एंड कीप वॉचिंग, क्योंकि वीडियो अभी बाकी है मेरे दोस्त।
चलिए नेक्स्ट न्यूज की तरफ बढ़ते हैं जो कि आ रही है दो बहुत बड़े सोशल प्लेटफॉर्म्स की तरफ से, एक तो इंस्टाग्राम और एक है व्हाट्सएप। इंस्टाग्राम की तरफ से ये न्यूज आ रही है कि अब तक जो आप इस पे पोस्ट शेयर करते आ रहे थे उस पे कोई भी चेकिंग नहीं होती थी, लेकिन अब से जो फेसबुक की यहाँ पे फैक्ट चेकर टीम है वो इंस्टाग्राम के पोस्ट भी चेक करेगी, यानी कि आप क्या लिख रहे हैं, क्या शेयर कर रहे हैं, किस किस को शेयर कर रहे हैं और कैसी बातें यहाँ पे फैल रही है, उस सब का यहाँ पे क्रॉस वेरीफाई होगा, डबल चेकिंग होगी, उसी के बाद वो पोस्ट यहाँ पे शेयर किए जा सकेंगे। तो इंस्टाग्राम पे पोस्ट शेयर करते टाइम भी आप थोड़ा सा आपसे ध्यान रखिए क्योंकि उस पर भी क्रॉस वेरिफिकेशन होने वाला है। और अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हैं इंस्टाग्राम पे तो आईडी की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं व्हाट्सएप की तरफ से। तो व्हाट्सएप अपना सपोर्ट यहाँ बंद करने वाला है विंडोज फोन के लिए, यानी कि ये जो इकतीस दिसंबर 2019 आने वाला है उसके बाद से आपको विंडोज के फोन्स पर व्हाट्सएप का सपोर्ट नहीं देखने को मिलेगा, ऐसी न्यूज आ रही है माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से। चलिए नेक्स्ट न्यूज की अगर हम बात करते हैं तो वो आ रही है अंतुतु स्कोर से रिलेटेड। अंतुतु स्कोर की एक लिस्ट यहाँ पे जारी हुई है अप्रैल मंथ के लिए, जो कि अप्रैल मंथ 2019 था एक से लेकर 30 तारीख तक, उसमें जो भी फोन्स हमें देखने को मिले उसकी अंतुतु स्कोर लिस्ट जारी हुई है। और आपको ये जानकर शायद सरप्राइज होगा या फिर खुशी होगी कि फर्स्ट के तीनों पोजीशन पे Xiaomi के फोन्स ने ही यहाँ पे कब्जा जमाया है। जो हाईएस्ट स्कोर है वो हुआ है 3,77,000 यानी कि 3,77,000 का। और फर्स्ट नंबर पे यहाँ पे फोन आया है Xiaomi Mi 9 का एक्सप्लोरर एडिशन, सेकंड नंबर पर है Xiaomi Mi 9 और थर्ड नंबर पर है Xiaomi का ही Black Shark 2। तीनों में ही आपको स्नैपड्रैगन का 855 का चिपसेट देखने को मिल रहा है। तीनों फोन्स पर यहाँ पर Xiaomi ही देखने को मिल रहा है। क्या लगता है आपको इस अंततः स्कोर की लिस्ट के बारे में? चलिए नेक्स्ट न्यूज की तरफ बढ़ते हैं जो कि आ रही है Redmi के K20 Pro smartphone की तरफ से। जी हाँ, ये वही है जो काफी टाइम से हम Redmi X के नाम से सुन रहे हैं, Redmi flagship के नाम से सुन रहे हैं, Poco F2 के नाम से एक्सपेक्ट कर रहे हैं, लेकिन फाइनली नाम आया है K20 Pro। इसका ऑफिशियल लॉन्च होने जा रहा है मई 13 को। Xiaomi के जो सोर्सेज हैं वहां से ये लीक्स पता चली है कि मई 13 को इस Redmi flagship smartphone का लॉन्च होने वाला है। अब 3-4 दिन ही यहाँ पे रह गए हैं, अचानक से 13 डेट यहाँ पे ऑफिशियली देना मेरे ख्याल से शायद क्योंकि Realme का मई 15 को होने वाला है, इसी वजह से आपको Redmi का स्मार्टफोन 13 मई को यानी कि उसके 2 दिन पहले देखने को मिल सकता है। Redmi और Realme। वैसे और कुछ बात करें अगर K20 Pro smartphone के बारे में तो कुछ कुछ अब यहाँ पे इंफॉर्मेशन सामने आने लगी है, जैसे कि इस फोन में आपको AMOLED display देखने को मिलेगा, in display fingerprint scanner definitely देखने को मिलेगा, साथ ही साथ इसमें आपको बहुत ही बड़ी बैटरी लाइफ देखने को मिलेगी जो कि 4000 या उससे भी ऊपर की हो सकती है, साथ ही साथ फास्ट चार्जिंग के फीचर के साथ। अब ये जो अमेजिंग से फीचर्स हमें यहाँ पे K20 Pro smartphone के बारे में सुनने को मिल रहे हैं, क्या लगता है किस प्राइस पॉइंट पे ये फोन लॉन्च हो सकता है?
बीस हजार या फिर बीस से पच्चीस हजार या फिर पच्चीस से तीस हजार के आसपास? जो भी आपकी राय हो प्लीज शेयर करें नीचे कमेंट्स बॉक्स में। साथ ही साथ यहाँ कहीं आपको कोई पोल भी दिखाई दे रहा होगा, उसमें भी जाके आप अपनी राय शेयर मेरे साथ कर सकते हैं। गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। चलिए नेक्स्ट न्यूज की तरफ बढ़ते हैं जो कि आ रही है नोकिया की तरफ से। काफी टाइम से हम लोग सोच रहे थे कि नोकिया इतना शांत कैसे बैठा हुआ है, कोई भी फोन लॉन्च नहीं कर रहा है, तो लगता है इसी शांति को तोड़ने के लिए नोकिया ने लॉन्च कर दिया है 4.2। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि चलो अच्छा है नोकिया का कोई फोन आया है, फोन लॉन्च हुआ है यहाँ पे दस हजार नौ सौ नब्बे रुपए के प्राइस पॉइंट पे, तीन जीबी रैम बत्तीस जीबी स्टोरेज के साथ, और इसमें आपको स्नैपड्रैगन का 439 का प्रोसेसर देखने को मिल रहा है। मतलब एक तरफ दूसरी कंपनीज है, रेडमी है, रियलमी है, जो स्नैपड्रैगन की सेवन सीरीज पे चली गई है, और अब नोकिया का 4.2 ऐसे टाइम पे लॉन्च हो रहा है स्नैपड्रैगन के 439 चिपसेट के साथ। 5.7 इंच की स्क्रीन है, तेरह प्लस दो का डुअल रियर कैमरा है, आठ मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है, तीन हजार एम एच की बैटरी है। और मेरे हिसाब से तो लगता है सिर्फ जिनको नोकिया पसंद है कि भाई नोकिया का फोन लेके अपनी जेब में रखना है, उससे उन्हें खुशी मिलेगी, वही लोग शायद ग्यारह हजार रुपए इस फोन के लिए देना चाहेंगे। बाकी ये फोन बिल्कुल भी वैल्यू फॉर मनी नहीं है। यहाँ तक कि देखा जाए कि एक हजार रुपए आप कम भी कर देंगे तो भी आपको Redmi Note 7 देखने को मिल रहा है, जो कि इस प्राइस पॉइंट पे बिल्कुल किलर है। आपको क्या लगता है नोकिया 4.2 के बारे में? प्लीज शेयर करें नीचे कमेंट्स बॉक्स में। नेक्स्ट न्यूज निकल के आ रही है यहाँ पे Xiaomi के Black Shark 2 के बारे में। गेमिंग स्मार्टफोन है और काफी टाइम से हम सुन रहे हैं कि लॉन्च होने वाला है, लॉन्च होने वाला है, और अब फाइनली लग रहा है कि सच में लॉन्च होने वाला है। ऐसा सुनने में आ रहा है कि मई के एंड में या फिर जून के स्टार्टिंग में ये Black Shark 2 gaming phone आपको इंडिया में देखने को मिल जाएगा। स्नैपड्रैगन के 855 चिपसेट के साथ आ रहा है, लेकिन इसमें आपको ऑडियो जैक देखने को नहीं मिल रहा है। गेमिंग स्मार्टफोन है और ऑडियो जैक नहीं है। देखते हैं क्या प्राइस पॉइंट पे लॉन्च होता है इंडिया में। नेक्स्ट न्यूज की तरफ चलते हैं, वो आ रही है Asus Zenfone की तरफ से। Asus Zenfone 6 और 6Z दोनों लॉन्च होने वाले हैं 16 मई को लंदन में, और उसी के कुछ टाइम बाद आपको इन फोन्स का ग्लोबल लॉन्च भी देखने को मिल सकता है। और Asus Zenfone 6Z को हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं इंडिया में भी, क्योंकि Asus Zenfone 5Z भी आया था तो उसका सक्सेसर बनके 6Z आ सकता है। लॉन्च से पहले यहाँ पे Asus Zenfone 6 की कुछ प्राइसेस पता चली है, जैसे कि ये फोन तीन वेरिएंट में आपको देखने को मिलेगा। एक तो छह जीबी रैम एक सौ अट्ठाईस जीबी स्टोरेज के साथ आएगा, जिसका प्राइस पॉइंट आपको पैंतालीस हजार के आसपास देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट यहाँ पे आएगा आठ जीबी रैम दो सौ छप्पन जीबी स्टोरेज के साथ, जिसका प्राइस पॉइंट आपको तिरपन हजार के आसपास देखने को मिल सकता है। और एक आएगा यहाँ पे टॉप एंड वेरिएंट बारह जीबी रैम और पांच सौ बारह जीबी स्टोरेज के साथ, और इसका प्राइस पॉइंट यहाँ पे सिक्सटी सेवन थाउजेंड के आसपास हो सकता है। एक्चुअली ये जो सारे प्राइस पॉइंट है ये ग्लोबली है, और आपको पता है कि इंडियन मार्केट के हिसाब से ये प्राइस काफी कम हो जाएंगे। तो मेरा क्वेश्चन आपसे यही है कि Asus Zenfone 5Z को देखते हुए, क्योंकि वो बहुत ही अच्छे प्राइस पॉइंट पे आया था, बहुत ही कमाल के स्पेसिफिकेशन के साथ, आपको क्या लगता है Asus Zenfone 6Z कौन से प्राइस पॉइंट पे इंडिया में आना चाहिए? और नेक्स्ट न्यूज यहाँ पे आ रही है Xiaomi की तरफ से, Xiaomi के Mi A3 और Mi A3 Lite से रिलेटेड।
एक्चुअली अगर आपने मेरा प्रीवियस वीडियो अगर देखा होगा तो मैंने आपको बताया था कि Mi A3 जो है वो स्नैपड्रैगन की 730 सीरीज के साथ आने वाला है और जो Mi A3 Lite है एक्चुअली वो इंडिया में लॉन्च हो सकता है Redmi 7 Pro के नाम से, जो कि सक्सेसर होगा Redmi 6 Pro का। तो उसी हिसाब से मैंने यहाँ पे बोला था कि Redmi 7 Pro में आपको शायद से स्नैपड्रैगन का 660 का चिपसेट देखने को मिल सकता है, लेकिन जो ये लेटेस्ट लीक यहाँ पे पता चली है उससे ये सुनने में आ रहा है कि Mi A3 और Mi A3 Lite दोनों में ही आपको स्नैपड्रैगन की 7 सीरीज का चिपसेट ही देखने को मिलेगा। तो ऐसा हो सकता है कि ये जो Mi A3 Lite है या फिर जिसे हम Redmi 7 Pro बोल रहे हैं उसमें आपको स्नैपड्रैगन का 710 का चिपसेट देखने को मिले। तो आज की इस टेक न्यूज में मेरी तरफ से इतना ही है। ये सारी अपडेट्स हैं जो अभी तक यहाँ पे पता चली है। आपका क्या कहना है Realme X के बारे में, Mi A3, Mi A3 Lite के बारे में? अपने ओपिनियंस मेरे साथ जरूर से शेयर करें प्लीज कमेंट्स बॉक्स में। साथ ही साथ वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें MK Technical को। हम मिलेंगे इस तरह किसी नेक्स्ट वीडियो में। Till then see you bye and thanks for watching.